हेलो दोस्तों, तो अभी की हमारी बात काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे होने वाली है। जैसा कि आपकी नई शिक्षा नियमावली आप सभी के पास में 2024 की पहुंच चुकी है और ये शिक्षा नियमावली काफ़ी वायरल भी हो रही है। पहली चीज़, एक चीज़ यहाँ पे कंफर्म कर दें तो सीधी सीधी बात कि ये ऑफिशियल नहीं है, तो इसके में दी गई इन्फॉर्मेशन पे बहुत ज़्यादा रिले मत करिए। कुछ इन्फॉर्मेशन इसमें से हैं जिनको आप ट्रस्ट कर सकते हो, क्योंकि ये पहले न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू जब अप्लाई करने की बात की गई थी तो और अब जितने पहले मीटिंग्स थी उसमें भी कंफर्म हुआ था। और ये हो सकता है, क्या क्या हो सकता है, बीएड तो कंपलसरी माइट भी हो सकता है, होने हो जाएगा, और पीजीटी के रिगार्डिंग भी होने का चांस है, तो देखेंगे, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने दीजिए, फिर उसमें बात करते हैं। और फिर उसके बाद क्या है कि उसमें बोला गया कि एस टेट क्वालिफाई करना पड़ेगा, तो ये हो सकता है कि आप बीएड करिए, बीएड करने के बाद में एस टेट क्वालिफाई करना पड़ेगा, बाद जॉब के लिए एग्ज़ाम देंगे, जॉब में एग्ज़ाम क्या होगा, इसमें बोला गया कि आपका दो तरीके से होना पेपर होगा, एक तो आपका सब्जेक्टिव होगा, दूसरा आपका जनरल नॉलेज का पेपर होगा, जीएस का पेपर होगा। तो ये सारी बातें पहले से अज्यूम की जा रही थी और ये सब सही बातें हो सकती हैं। क्यों? क्योंकि अगर देखा जाए बिहार आपका राज्य है, उसने एसटेट कर दिया और एमपी में एसटेट हो गया, तो बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जिन्होंने एसटेट को अप्लाई कर दिया है। तो हो सकता है यूपी आने वाले समय में आपके लिए एसटेट कंपलसरी कर दे और एसटेट बीएड के बाद में हम फिर एसटेट क्वालिफाई करना पड़े टीजीटी पीजीटी के रिगार्डिंग, और एक चरण आपका बढ़ जाएगा तो जॉब थोड़ा सा और लंबा प्रोसेस हो जाएगा, ओके ना। तो देखिए जॉब लंबा प्रोसेस हो वो हमारे लिए सोचना नहीं है, ओके ना, क्योंकि ये प्रोसेस है, प्रोसेस अगर आया तो इसे फॉलो करना बनता है। तो इसमें कुछ चीज़ें हैं जिनके ऊपर बात कर ली जाए तो बात ऐसी है कि यहाँ पे हमारे पास जो नोटिफिकेशन आया हुआ है, जो एक नियमावली यहाँ पे आप सभी के पास में होगी, तो इसके अंदर में है कि लाइक यहाँ पे ये आपकी 2023 वाली नियमावली, तो 2023 वाली नियमावली जब भी देखिए ऑफिशियल नियमावली आएगी तो कुछ ऐसा रहेगा आपके। अब ये नियमावली इशू किसने की है ये तो जरूर बताया जाएगा। तो देखिए जैसे यहाँ पे 2023 की जो नियमावली आई थी दिसंबर के आसपास में, तो वहाँ पे लिखा गया आज्ञा से संजय कुमार द्विवेदी उस टाइम पे थे और इन्होंने इसको इशू किया, तो ये हमें प्रॉपर देखने को मिलेगा। लेकिन अभी की जो नियमावली है हमारे पास में, जो अभी वायरल हो रही है, तो ये कम्प्लीटली अनऑफिशियल है और अब ये मिसलीडिंग भी है, तो इस पर ज़्यादा फोकस मत रहिए। ये रही हमारे, अब इस पे ये कौन है, ये क्या पैटर्न, आयोग का ये पैटर्न है ही नहीं, ओके ना। तो इस पे ज़्यादा सोचना नहीं है कि मतलब इसके बारे में क्या है, इसमें क्या कही गई, कुछ काम की चीज़ें हैं जो कि हो सकता है सा-, सारे मतलब जितने हो सकता है कि हमारे जितने भी अपकमिंग एग्जाम्स हैं उसके रिगार्डिंग, जितने भी टीचिंग के एग्जाम्स हैं उसके रिगार्डिंग हम सोच सकते हैं कि ये चीज़ें हो सकती हैं, क्या-क्या हो सकती हैं। तो पहला तो जैसा बताया था स्टेट के रिगार्डिंग। अब हाँ, इसमें जो आर्टिकल 309, ओके ना, ये जीएस के टर्म से इंपॉर्टेंट, आप इसको देख लीजिए कि 309 कहता है कि ओवरराइट किया जा सकता है।
अभी तक जो वैकेंसी आई इलेवन थ्री ट्वेल्व के अंदर आई थी, ओके ना। तो आप इसको एक बार जाके देख लीजिएगा, जीएस पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं ये सब, ओके ना। तो आ जाते हैं, कुछ काम की बातें हो गई। अब यहाँ पे आते हैं, लाइक इसमें सबसे जो ज़्यादा कंट्रोवर्शियल पोर्शन आया है वो एज को लेके है, आयु को लेके है। तो अगर देखा जाए तो इसमें बोला गया हाँ कि ये रहा हमारे पास, यहाँ पे पहले ऐसा कुछ नहीं था कि अपर एज लिमिट डिसाइड नहीं थी, अभी यहाँ इन्होंने अपर एज, एज लिमिट डिसाइड कर दी कि 40 वर्ष से अधिक नहीं है ना, 21 से और 40 का, तो जो 40 की तैयारी चल, चलते रहने दीजिए, उसमें आप किसी भी तरीके से भ्रमित ना होइए और ऑफिशियल नोटिफिकेशन का इंतज़ार करिए, क्लियर है ना। और जो उससे कम है, जो अभी 21 है, 21 पहले भी थी, बोला गया है, प्रधान अध्यापक 40 की भी बोली गई है। तो अभी अपर एज लिमिट जैसा कि पहले डिफाइंड नहीं था, अभी अगर आप 40 हैं, 40 प्लस हैं, तो उस पर आप ज़्यादा बिना सोचे हुए आपकी तैयारी जो है कंटिन्यू रहिए, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने दीजिए और उसके बाद देखा जाता है, क्लियर है ना। तो जो इसमें काम की चीज़ें थी वो मैंने आपके साथ में डिस्कस कर दी, एक बार आप इसको देख लीजिए, जो भी इंटरव्यू मेंबर था जैसा था वो सारी। हमें क्या करना है, अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से कंटिन्यू रखिए, क्योंकि देखिए जो सब्जेक्टिव चेंज होगा, जो नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग चेंज होगा, जो हम 2 घंटे का पेपर पहले भी था, पेपर होगा दो पार्ट में होना और इंटरव्यू होगा, तो ये सारी चीज़ें देखा जाएगा कि कैसे होता है, किस तरीके से होता है। क्योंकि जीआईसी अगर आप दे रहे हैं तो उसमें जा रहा था कर दिया जाए, तो होता क्या है, क्या संभावनाएं हैं, ना सोचे के बगैर हम सीधा अपना एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से रहें, ताकि अगर कुछ ऐसा होता है तो हम उसके लिए तैयार रहें, ओके ना। गवर्नमेंट किस तरीके से दिशा निर्देश देती है, हाँ आयु पे, एज पे अगर करेगी तो इस तरीके से इरेलीवेंट हो जाए, ओके ना। तो और इसके बाद अभी देखिए क्या रहता है, लेकिन हाँ एक चीज़, दो चीज़ें हमारे हाथ में, पहला तो अच्छे से पढ़ाई करें और अपने वोट का सही यूज़। अभी आचार संहिता है, आपके भी क्षेत्र में इलेक्शन होने, तो आप सभी ज़रूर पोलिंग बूथ पे जाइए और अपने बहुमूल्य जो वोट है उसका उपयोग करिए, ओके ना। तो होप सो आपकी सारी परेशानियां कम हो गई होंगी, क्लियर हो गई होंगी, और कुछ तो डाउट नहीं होगा। कोई डाउट है तो कॉल कर लीजिए। और कोई अगली अपडेट तक का कोई अगर सूचना इसके रिगार्डिंग आती है, ऑफिशियल सूचना आती है, तो ज़रूर मैं आपके साथ में इसको डिस्कस करता हूँ और आपके डाउट्स को क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। और होली का त्यौहार है, आप सब अपनी होली एंजॉय करिए, पढ़ते रहिए, सेफ होली खेलिए और किसी को ज़बरदस्ती कलर मत लगाइए जो आपके साथ पार्टिसिपेट करना एक साथ खेलिए किसी।
और एक हेल्दी एटमॉस्फेयर के अंदर में होली खेलिए। यही हमारा अनुरोध है Chandra Classes Prayagraj के से आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप होली एंजॉय करिए, फालतू के र्यूमर से, फालतू के नोटिफिकेशन से, किसी भी अफवाहों से खुद को बचाइए और अपने आसपास सराउंडिंग में एक हेल्दी करिए। Happy Holi to all of you.